So hello friends, welcome back to another new video. तो इस वीडियो में गाइज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आपको MBA CET का जो एडमिट कार्ड है वो फिल करना है, कैसे वहाँ पे आपको फ़ोटो स्टिक करना है, कैसे सिग्नेचर करना है, रिपोर्टिंग टाइम क्या है, date of closing gate time क्या है, कौन सा डॉक्यूमेंट आपको वहाँ पे लेके जाना है और भी काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन एडमिट कार्ड से रिलेटेड इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो पूरा एंड तक देखते रहिए, ठीक है। तो सबसे पहले गाइज एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए लिंक आ चुकी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, यहाँ पे क्लिक करके आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद आपको अपना जो एडमिट कार्ड है वो कुछ ऐसा देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे आपकी फ़ोटोग्राफ रहेगी और बाकी सारी इन्फॉर्मेशन रहेगी, ठीक है। तो पहले मैं आपको डिटेल में जो इन्फॉर्मेशन है वो क्या क्या है वो बता देता हूँ, फिर कैसे फ़ोटो चिपकाना है वो बताता हूँ, then documents के बारे में बात करेंगे, ठीक है। पहले गाइस यहाँ पे आपको अपना जो नाम है वो देखने को मिलेगा, तो पूरा जो नाम है वो अच्छे से एक बार चेक कर लेना, स्पेलिंग मिस्टेक वगैरह, ठीक है। फिर नेक्स्ट है गाइस रोल नंबर, फिर डेट ऑफ बर्थ या फिर पासवर्ड यहाँ पे आपका रहेगा, ये भी अच्छे से चेक करना। फिर है गाइस यहाँ पे एग्जाम डेट, ठीक है। तो एक तो 25 तारीख होगी या फिर 26 तारीख होगी। एग्ज़ाम टाइम ये स्लॉट देख लेना, 2 बजे से लेके तो 4, ये I think second slot रहेगा, एक फर्स्ट स्लॉट रहेगा जो कि सुबह का रहेगा, फिर ये सेकंड स्लॉट रहेगा, तो ये टाइमिंग चेक कर लेना। फिर है गाइस रिपोर्टिंग टाइम, ठीक है। तो ये ध्यान से मतलब देखना अपने एडमिट कार्ड पे कि आपका रिपोर्टिंग टाइम क्या है, ठीक है। रिपोर्टिंग टाइम मतलब आप इस टाइम से फिर आप गेट के अंदर जो है मतलब उस कॉलेज के अंदर जो भी सेंटर होगा उसके अंदर जो है वो जा सकते हो, ठीक है। And date of gate closure time क्या है, इस टाइम पे जो उस सेंटर के गेट है वो क्लोज हो जाएंगे, उसके बाद आप जो है वो एंट्री नहीं कर सकते हो, ठीक है। मतलब 12:30 से लेके तो 1:30 बजे तक आपको जो है अपनी एंट्री कर लेना है, ठीक है। सभी का स्लॉट अलग होगा, टाइमिंग अलग होगी, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे reporting time and gate closure time जो है वो अलग होगा, तो उसके अकॉर्डिंग आपको देखना है। 1:30 बजे के पहले आपको जाना है अकॉर्डिंग टू this, and 12, 12:30 के बाद आप जो है वो जा सकते हो, ठीक है। तो ये है reporting and gate closure time. Then paper का कौन सा लैंग्वेज रहेगा फिर वो देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पे सब्जेक्ट महा MBA CET ये भी ध्यान से देख लेना। फिर जेंडर आप यहाँ पे चेक कर लेना। एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे रहेगा। फिर आपने कुछ अप्लाई किया होगा पर्सनल डिसेबिलिटी या फिर डिसेबिलिटी टाइप एक्स्ट्रा टाइम के लिए अगर आपने अप्लाई किया होगा या फिर बाकी सारी चीज़ें, तो येस नो जैसा भी होगा चेक करना। फिर ये है वेन्यू का कोड, जो भी आपका सेंटर होगा उसका ये कोड है। एंड फिर यहाँ पे आपको एग्जाम सेंटर का जो एड्रेस है वो देखने को मिलेगा, ये ध्यान से देख लेना, चेक भी कर लेना कि कहाँ पे सेंटर है। हो सकता है तो एक दिन पहले विजिट भी करके देख लेना कि कहाँ पे सेंटर है। तो कोई कोई स्टूडेंट्स होता है जिनको पता ही नहीं होता है, एंड जब पेपर रहता है उस दिन ढूंढने जाते हैं तो काफ़ी मुश्किल हो जाती है, तो इसलिए थोड़ा जल्दी जाना सेंटर पर ताकि कोई भी प्रॉब्लम आपको जो है वो फेस ना करना पड़े, ठीक है। फिर है यहाँ पे candidate signature and invigilator signature, यहाँ पे आपको जो सिग्नेचर है वो अभी नहीं करना है। यहाँ पे क्लियरली लिखा है to be sign in front of invigilator, ठीक है। तो वहाँ पे जो सर रहेंगे उनके सामने यहाँ पे आपको अपना जो सिग्नेचर है वो करना है, घर से ही सिग्नेचर करके नहीं जाना है, ठीक है। और यहाँ पे जो इन्विजिलेटर वहाँ पे रहेंगे उनका जो सिग्नेचर है वो लगेगा, ठीक है। फिर गाइज यहाँ पे आपकी जो फ़ोटो है वो देखने को मिलेगी। यहाँ पे फिर से आपको एक जो फ़ोटो है वो स्टिक करना है एंड उसके ऊपर क्रॉस में एक जो साइन है वो करनी है, ठीक है। वो कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ।
तो सपोज़ ये मेरी पहली फ़ोटो है एंड फिर मेरे को यहाँ पे और एक फ़ोटो स्टिक करके साइन करना है। तो यहाँ पे आपको अपनी फ़ोटो चिपका देना है एंड जो सिग्नेचर है, आधा सिग्नेचर जो है वो फ़ोटो के बाहर आना चाहिए एंड आधा जो सिग्नेचर है वो फ़ोटो के ऊपर आना चाहिए, ठीक है। तो कुछ इस टाइप से आपको यहाँ पे अपना जो सिग्नेचर है वो करना है। ये सिग्नेचर और फ़ोटो स्टिक जो है वो आप घर से मतलब स्टिक करके और सिग्नेचर करके जो है वो जा सकते हो, बट यहाँ पे जो है वो घर पे सिग्नेचर मत करना, वहाँ पे जाके जो है वो सिग्नेचर करना, ठीक है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान जो है वो रखना है, बाकी सारी चीज़ें तो आप सही से कर लोगे। इसके अलावा गाइस जो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो देखो गाइस, सबसे पहले तो ये है you will be required to enter login ID and password, ठीक है। तो जब आप सेंटर पे जाओगे, कंप्यूटर पे बैठोगे, तो वहाँ पे आपको अपना लॉगिन आईडी एंड जो पासवर्ड है वो डालना होगा, तो वो अपने पास रखना, ठीक है। फिर नेक्स्ट है guys, hall ticket with current valid photo identity proof. तो जो भी आपने आईडी प्रूफ जैसे आधार कार्ड डाला होगा किसी ने, किसी ने पैन कार्ड डाला होगा, तो उसका जो ओरिजिनल कॉपी है वो आपको कैरी करना है। प्लीज़ जेरोक्स कॉपी मत लेके जाना, वो वहाँ पे एक्सेप्ट नहीं करते, वहाँ पे उन्हें ओरिजिनल कॉपी जो है वही दिखाना होता है। एंड वो जो है ओरिजिनल कॉपी देखते हैं ना, आपका पूरा फॉर्म देखते हैं, उससे मैच करके देखते हैं कि सारी चीज़ें सही है या फिर नहीं है, ठीक है। तो ओरिजिनल कॉपी जो है वो लेके जाना, जेरोक्स वगैरह लेके मत जाना, ठीक है। किसी का ऐसा हो सकता है कि 10th के मार्कशीट पे उनका नाम पहले सरनेम हो फिर नाम हो, एंड ओरिजिनल आइडेंटिटी पे पहले नाम हो फिर सरनेम हो, तो उससे प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। बस ओरिजिनल जो आइडेंटिटी प्रूफ है वो लेके जाना, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट है you must bring ball pen to sign, ठीक है। अटेंडेंस सिग्नेचर वहाँ पे करना पड़ता है अटेंडेंस के लिए, तो एक पेन जो है वो कैरी कर लेना, ठीक है, वहाँ पे भी मिल जाता है, टेंशन मत लो। फिर नेक्स्ट है guys, you must report at the examination venue 30 minutes before as the time printed on hall ticket, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे एग्जामिनेशन है 2 बजे, तो आधे घंटे पहले मिनिमम आपको जाना है, या फिर मैक्सिमम 1 घंटे 1.5 घंटे पहले भी जा सकते हो, बट मिनिमम एक आधे घंटे पहले आपको जो है वो सेंटर पे जाना है, ठीक है, ये इसका ध्यान रखना। फिर अगर कोई भी इशू कोई भी चीज़ होती है तो आपको जो है वो इस नंबर पे कांटेक्ट कर लेना है। साथ ही में जिनको सेंटर वगैरह चेंज करना है वो चेंज नहीं कर सकते, ऐसे यहाँ पे क्लियरली लिखा है, any request for change of date, session, centre, venue will not be entertain, ठीक है। तो क्लियरली लिखा है आप सेंटर वगैरह जो है वो चेंज नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसमें ध्यान रखने वाली बात यही है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना है। नेक्स्ट जब सिग्नेचर करोगे तो इन्विजिलेटर के सामने सिग्नेचर करना है एंड फोटो पे सिग्नेचर कुछ इस टाइप से आपको जो है वो करना है, ठीक है। इसके अलावा कुछ महान लोग होते हैं जिनको जब वो फॉर्म भरते हैं उस टाइम पे वो कुछ मिस्टेक जो है वो कर देते हैं, ठीक है। जैसे नाम में स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, डेट ऑफ बर्थ में ईयर गलत डाल दिया, या फिर ऐसा कुछ चीज़ें, तो उनके लिए गाइस यहाँ पे अभी अंडरटेकिंग का जो फॉर्म है वो है। अगर आपके फॉर्म में कुछ गलती है, आपके एडमिट कार्ड में कुछ गलत प्रिंट होके आया है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जब आप डाउनलोड करोगे तो click here to download unconditional undertaking form for CET 23, इस पर क्लिक करना है, ठीक है।
इस पर जब आप क्लिक करोगे तो ये फॉर्म आएगा। यहाँ पे आपको अपनी फ़ोटो चिपका देना है, जो भी चीज़ गलत होगी वो आपको यहाँ पे मेंशन करना है, ठीक है। और ये फॉर्म जो है वो जब आप जाओगे सेंटर पे तो उस टाइम इसको जो है वो कैरी करना है, ठीक है। तो अगर कुछ गलती हुई होगी आपके एडमिट कार्ड में तो ये फॉर्म आपके काम में आएगा, अगर नहीं हुई है तो जैसे मैंने आपको चीज़ें बताई है कि कैसे फिल करना वैसे कर लेना, डॉक्यूमेंट ओरिजिनल कैरी कर लेना, तो आपकी सारी चीज़ें जो है वो सही से जाएगी और आप इजीली एग्जामिनेशन जो है वो दे पाओगे, ठीक है। साथ ही में जो पुणे में स्टूडेंट्स हो गए, जो पुणे में एग्जाम देंगे तो कौन सा सेंटर मिला है कमेंट्स में बता देना, मैं ट्राई करूँगा कि आपके सेंटर्स पे आऊँ और आपका रिव्यू लूँ कि कैसे ओवरऑल आपका जो एग्जाम्स है वो गया है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही गाइस, होप सो आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। एंड गाइस अगर आपको मेरे वीडियोज़ इन्फॉर्मेटिव लगे होंगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना, ताकि आगे भी जो प्रोसेस स्टार्ट होगी एडमिशन की उसके भी सारे जो अपडेट्स है आपको मिलते रहे।